ओम कैशी महागड़ी शाय नमा ताथी ताथी दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों हिंदु धर्मी मकसंक्राथी पर्व का विशिश महत्व होता है इस दिन इस नान दान जब तब शाथ और अनुष्ठान को बहुत शुपमाना जाता है कहते हैं इस दिन नाने के पानी में कुछ चीज़ें मिलाकर नाने से भाकी की बाथाईं दूर हो जाती हैं सफलता के साथ ही आर्थिक लाब भी होता है मकर संक्रांती पर सूरे देप मकर राशी में प्रवेश करते हैं और इस दिन से देपताओं का दिन यानिकी उत्तरायन शुरू हो जाता है इसलिए इस दिन को बहुत शुमाना जाता है मकर संक्रांती पर सबसे अधिक महत्व होता है इसनान और दान का कहते हैं इस दिन गंगा इस्नान करने से मृत्युक के पश्चात अवश्य ही मुक्ष की प्राम्ति होती है इसलिए मकस संक्रांती पर गंगा जी के घाड़ पर भक्तों की भीड लग जाती है दोस्तों मकर संक्रांती पर इस नान किये बिना अगर अन्य ग्रहन कर लिया जाए तो इससे दोश भी लगता है मकर संक्रांती पर इस नान को विशिश महत्व दिया गया है शास्तों में कुछ ऐसी चीजें बताई गई हैं जिन्हें अगर मकर संक्रांती पर नहने के पानी में डालकर नहया जाए याने के इस्तनान किया जाए तो इससे सभी ग्रह बाधाएं दूर हो जाती हैं दूर भागे सौ भागे में बदल जाता है भागे प्रवल होता है और दरित्ता कूर्सों दूर भाग जाती है साधी भागवान सूरे के साथ धन की देवी मा लक्ष्मी का आश्रवा प्राप्त होता है और जीवन भर धन की कमी नहीं होती रोग दूर हो जाते हैं आईए दूस्तों जानते हैं मकज संक्रांती पर कौन सी ऐसी चीजे हैं जिन्हें नहने के पानी में मिलाकर नहने से सारे कश्ट दूर हो जाते हैं दूस्तों मकज संक्रांती पर गंगा इसनान का विशिश महत्व होता है लेकिन अगर आप गंगा जी में जाकर इसनान ना कर सके जोकी हरे के लिए संभब नहीं है तो ऐसे में अपने घर पर ही इसनान के जल में गंगा जल मिलाकर इसनान करना चाहिए अगर गंगा जल ना भी हो तो आपको इसनान करते समय मन हर हर गंगे का जाप करना चाहिए ऐसा करने से घर पर ही गंगा इसनान का पुन्यफल प्राप्त होता है दोस्तों मकर संक्रांती पर सबसे अधिक बहत्व होता है तिल का दिल भगवान विश्णू के शरीश से उत्वन होए हैं दिल भगवान विश्णू के साथ मालक्ष्मी जी सूरे देव और शनी देव को अत्यधिक प्रिये हैं मकर संक्रांती का पर भगवान विश्णू मालक्ष्मी के साथ सूरे देव और शनी देव को समर्पित होता है इसलिए मकर संक्रांती पर तिल को खाना तिल को दान करने के साथ साथ तिल से इसनान करना बहुत ही शुबाना जाता है मकर संक्रांती के दिन पानी में काली तिल मिलाकर उससे इसनान करना चाहिए ऐसा करने से सूरी देप की कृपा प्राप्त होती है धार्मिक मानिताओं के अनुसार काली तिल मिलाकर इसनान करने से सूरी देव के साथ शनी देव का भी आशिरवाद प्राप्त होता है और सभी ग्रहदोश दूर होते हैं सूरी देव और शनी देव के किरपा से भाके प्रवल होता है साथी भगवान विश्णु का भी आशिरवाद प्राप्त होता है और कष्टों से छुटकारा मिलता है काले तिल के इलाबा अगर आप सफीत तिल डाल कर जल से इसनान करेंगे तो इससे मालक्षमी अतिशीगर ही प्रसन हो जाएंगी मानिता है कि मालक्षमी को सफीत रंगे तिल प्रिये है मकर संक्रांती पर जल में सफीत तिल डाल कर उससे इसनान करेंगे से दरित्ता कोसों दूर भाग जाती है मालक्षमी की कृपा से घर में सुक संबध्धी आती है और पारिवार के सभी सरस्यों के संबंध भी मजबूत होते हैं दोस्तों मकर संक्रांती के दिन पानी में हरी इलाईची मिलाकर इसनान करना भी बहुत शुपाना चाहता है एक छोटी हरी इलाईची को नहने के पानी में डाल देना चाहें और फिक कुछ समय बाद उस पानी से इसनान करना चाहें ऐसा करने से आपका बुरा समय खत्म हो जाएगा और जल्दी अच्छे दिन के शुरुवात होगी जिन लोगों को रोग है जिनें कोई ना कोई बीमारी लगी रहती है उन्हें अपने भाके को प्रवल बनाने के लिए और रोग से छुटकारा पाने के लिए इसनान के जल में कुछ बूंदें दूद की डाल कर उससे इसनान करना चाहें ऐसा करने से भाके साथ देने लगता है बीमारी भी जल्द ही दूर हो जाती है मा लक्ष्मी के कृपा से दरित्ता कोसों दूर भाग जाती है जिन लोगों को वैवाहिक जीवन में समस्या चल रही है जिनके पती पत्नी में आपसे संबंद अच्छे नहीं है नौबत तलाग तक आ गई है या फिर जो युबक युप्ती बिवा के योग्य हो गए है लेकिन उनका बिवा नहीं हो पा रहा है या आप प्रेम बिवा करना चाहते है बिवा से जुड़ी कोई भी समस्या आपके जीवन में है तो आपको मकर संक्रांती के दिन नहने के पाने में एक चुटकी हल्ती दाल कर उससे इस नान कैना चाहिए ऐसा कैने से भगवान बिश्णों का आश्यरवार प्राप्त होता है इस नान करते समय ओम नमो भगवते वासु देवाय मंत्र का जाफ करें इस्तर है इसदान करने से भगवान पिष्णों की क्रपासे जल्द बिभा के योग बंते हैं भगवान पिष्णों के साथ बिभा के ग्रहरे याने के गुरु ग्रहरे भी मजबूत होते हैं गुरु कहें कि इस्थिती मजबूत होने से बिवा में आ रही अर्चनी दूर होती हैं। जल्द बिवा हो जाता है। साथी बैवाहिक जीवन में जो समस्या चल रही होती हैं वह दूर हो जाती है। इसलिए बिवा संबंदी समस्या को दूर कहने के लिए मकर संक्रांती पर इ से इस्तान करना चाहिए दोस्तों अगर आप बहुत उदास महसूस करते हैं आपको नेगिटिव एनरजी का एहसास होता है सब कुछ होने के बाद भी मन उदास रहता है कुछ ठीक नहीं लगता या आपको किसी की बुरी नजर लग गई है आप जल्द ही बुरी नजर का असर ह हो जाता है तो इन समस्या को दूर कहने के लिए मकर संक्रांथी पर आप अपने नहनी के पानी में एक चुटकी पिसा हुआ नमक डालें और फिर इससे इस्नान करें नमक में नकारात्मक शक्तियों को खत्म करने की शक्ति होती है धार्मिक मानिताओं की अनुसार मकर संक्रा पर इस्तान के जल में नमक डालकर उससे इस्तान कहने से नेगेटिव एनरजी खत्म हो जाती है और सकारात्मक उजा बढ़ती है इसकी साथ ही किसी की बुरी नजर अगर लगी हुई होती है तो वह भी तुरंट तूर हो जाती है साथ ही बुरी नजर से भी आपकी रक्षा होती है और सभी कार्य जल्द ही पूर्ण हो जाते हैं सकारात्मक शक्तियों का आवरण आपके आसपास बन जाएगा जिससे नकारात्मक शक्तियां भी आपसे दूर रहेंगी जोते शास्त के अनुसार मकर संक्रांती पर अपनी राशी के अनुसार चीज इस्तान के जल में डालकर इसनान कहने से बहुत लाब होता है मेश राशी वाले लोगों को मकर संक्रांती के दिन काले दिल मिलाकर नहना चाहिए इससे भागे प्रवल होता है साथी दरित्ता भी कोसों दूर भाग जाती है ब्रशब राशी वालों के स्वामी शुक्र है इसलिए मकर संक्रांत के दिन पानी में थोड़ी सी इलाइची मिलाकर या एक हरी substantially डाल कर इससे आपका पुरा समय जल्द ही खोच्म हो जाएगा मिठुन राशी वालों के स्वामी बुद्ध है इस राशी के लोगों को नानी पानी में काले दिल डाल कर ही इसनान करना चाहें ऐसा करने से दुर भाग के दूर होता है और किस्मत साथ देनी लगेगी करक राशे के लोगों को मगर संक्रांदी पर नाने के पानी में केसर डाल कर उससे इसनान करना चाहें अगर केसर ना हो तो आप एक चुटकी कुम-कुम डाल लें और फिर इससे इसनान करें ऐसा करने से आपके उपर नकारात्मक शक्ति का असर नहीं होगा और आपको पॉजिटिव एनरजी का एहसास होगा कारियों में आ रही रुकावट भी दूर हो जाएंगी शिही राशी वालों को मकज संक्रांती के दिन इसनान की जल में दूद मिलाकर इसनान करना चाहिएं ऐसा करने से आपको धन की कभी कोई कमी नहीं रहेगी कन्याराशी वाले लोगों को नानी की पानी में घी डाल कर इसनान कहना चाहिए सिर्फ एक तो बूंद घी ही आपको डालना है ऐसा कहने से आपके आसपास जो नकारात्मक उजा होगी वे खत्म हो जाएगी और रोगों से भी जल्द ही छुटकारा मिलेगा निरोगी काया प्राप्त होगी तुला राशी वालों को सहसों का तेल मिलाकर इसनान कहना चाहिए ऐसा कहने से रुके कारे पोण होंगे ब्रश्चिक राशी वालों को नाने के पाने में नमग डालकर इसनान कहना चाहिए ऐसा कहने से बिगड़े कारे भी बनने लग जाएंगे आसपास सकारात्मक उजा बनी रहेगी धनू राशी वालों को मगर संकरांती पर एक चुटकी हल्टी डाल कर इसनान कहना चाहें ऐसा कहने से भगवान पिश्टू के किरपासे कष्टो सी छुटकारा मिलेगा मकर राशी वालों को पानी में चंदन मिलाकर इसनान कहना चाहें कुम्बु राशी वालों को पानी में गुलाब जल डालकर इसनान कहना चाहें ऐसा कहने से हर मनुकामना पोण होगी मीन राशी वाले पानी में हल्टी डालकर इसनान करें इससे आपकी आथिक तंगी भी दूर हो जाएगी दोस्तों मकर संक्रांती के पावन पर पर इन चीजों को इस्तान की जल में डालकर इस्तान अवश्य ही करना चाहिए ऐसा करने से सभी कश्ट दूर होते हैं उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंत आई होगी प्लिस लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचेंग राधी राधी